गह कारकं गवे संतो दुखा जाति पुनः पुनः। गह कारक दिठोसी पुनः गेहं न कहासी। कहीं पर भी अगर हिंदुओं का एक मंदिर स्थापित कर दिया जाए तो वहाँ पर रोज़ लाखों की संख्या में लोग जो है ट्रैवल करने आते हैं, उसको देखने आते हैं। तो वहाँ पर सारी व्यवस्थाएं उत्पन्न आती है, चाहे कितना ही। जय भीम, नमो साथियों। साथियों, आज हम जो है मध्यप्रदेश के सतधारा इलाके में हैं और हमें मालूम पड़ा, वैसे तो हम सांची में रुके थे और सांची मशहूर है स्तूप के लिए जो कि सम्राट अशोक ने बनवाया था और वहीं से सम्राट अशोक के जो पुत्र और पुत्री दोनों वहाँ से उन्होंने धम्म की दीक्षा ली थी, धम्म का अध्ययन किया था और वहाँ से वो सीधे श्रीलंका गए थे, जहाँ पर जाकर उन्होंने बोधि वृक्ष की एक शाखा को रोपित किया था। उसके बाद साथियों हमें पता लगा यहाँ पर कि यहाँ पर स्तूपों की भरमार है और मुख्यतः यहाँ पर तीन स्तूपों के बारे में मालूम पड़ा। और <clears throat> जो सांची है, सांची में स्वयं कई स्तूप हैं वहाँ पर जो है, अभी दिखाएंगे बाद में जाके आपको। लेकिन हमें पता लगा कि यहाँ पर एक सतधारा है, सतधारा में एक स्तूप है और पहले से ही हमें ये आगाह कर दिया गया था कि वो जंगल में पड़ेगा और वहाँ पर अकेले मत जाना। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए हम प्लानिंग कर रहे थे कि किस तरह से वहाँ जाया जाए। और हमारे पास, क्योंकि हम लोग सिर्फ दो लोग थे तो जाना बहुत ख़तरनाक था। और वास्तव में यहाँ पर आकर हमने देखा है कि यहाँ पर लगभग चार पाँच किलोमीटर के इलाके में कोई जीव जंतु तो खैर अभी दिखाई नहीं दिया है, कोई इंसान दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन निर्माण कार्य आप देख सकते हैं यहाँ पर दुनिया भर का निर्माण कार्य हो रखा है। यहाँ पे एक सुरक्षा चौकी बनी हुई है, एक लकड़ी का गेट बना हुआ है और <clears throat> आप देख सकते हैं कि रास्ता बना हुआ है, रास्ता बना हुआ है, यहाँ पे डस्टबिन बना हुआ है और ये एक चौकी टाइप बनाई हुई है जो ऊंचाई पर है। यहाँ से हम लोग जो है दृश्य देख सकते हैं और ऐसी चौकियाँ जो है हम दूर दूर तक देख रहे हैं कि बनी हुई हैं काफ़ी जो है। तो यहाँ पर निर्माण कार्य हुआ है और निर्माण कार्य किस लिए हुआ है ये हम जान सकते हैं। और यहाँ आकर जब हमने देखा कि दूर वहाँ पर जो है एक स्तूप दिखाई दे रहा है, नीलम ज़रा दिखाइए उसको जूम करके, वो जो स्तूप दिखाई दे रहा है वो भी निर्माण किया था सम्राट अशोक ने ही वहाँ पे किया होगा उसका निर्माण। अब <clears throat> वहाँ पर जाकर जो है उसके दर्शन करने चाहिए और जो बौद्ध अनुयायी हैं, बौद्ध लोग हैं, जिनकी आस्था और श्रद्धा बौद्ध धर्म में है, उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। और यह निश्चित किया जाना चाहिए यहाँ की सरकारों के द्वारा कि जो बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग हैं, जिनकी आस्था और विश्वास बौद्ध धर्म में है, वे लोग इस स्तूप तक पहुँच सकें। लेकिन समस्या ये है, जब हम वहाँ से बाहर से आ रहे थे तो हमें बड़ा बड़ी असुरक्षा सी महसूस हो रही थी, डर सा लग रहा था कि इस जंगल में कैसे जाएंगे। और जहाँ हमने गाड़ी खड़ी की है वहाँ से भी हम लगभग 400 किलो 400 मीटर की दूरी तय करके हम यहाँ पर आए हैं और 400 मीटर की दूरी तय करने में हमें बहुत डर लगा, बहुत भय महसूस हुआ।
लेकिन हम कुछ लोग थे साथी तो आपस में मिलजुल कर हम यहाँ तक आ गए हैं और यहाँ पर आकर हमें उम्मीद थी कि यहाँ कोई ना कोई मिलेगा, क्योंकि बाहर बोर्ड लगे हुए हैं और यहाँ के बारे में जानकारी भी दी है बोर्ड पे, उस पर दो नंबर दिए हुए हैं। दोनों नंबरों को हमने मिलाकर ट्राई किया कि देखें इस पर किससे बात होती है, कुछ सुविधा हमें मिल सके, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो पाया, वो गलत नंबर साबित हुए। और यहाँ पर आकर हमें और भी निराशा हुई यह देखकर कि यहाँ पर इतना तामझाम बनाया हुआ है, एक सुरक्षा चौकी बनाई हुई है और यहाँ पर कोई ना कोई व्यक्ति हमें मिलना चाहिए था जो कि हमें यहाँ के बारे में जानकारी दे सकता, हमें गाइड कर सकता कि यहाँ पर कैसे जाया जाए स्तूप तक। लेकिन बजाय उसके कि यहाँ पर कोई हमें मिलता, कोई जानकारी देता, ये जो गेट है पूरी तरह बंद है, बल्कि इस बात को निश्चित किया गया है कि अब इसके अंदर कोई जा ना सके। तो साथियों, मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ क्योंकि आज सोमवार है और सोमवार का दिन जो है छुट्टी वाला दिन नहीं होता है, इतवार का दिन छुट्टी वाला दिन होता है और ऐसी कोई सूचना कि कोई अवकाश वगैरह हो, ऐसी कोई सूचना भी हमें यहाँ पर नहीं मिली है किसी बोर्ड के माध्यम से या किसी लिखाई के माध्यम से। तो बड़ा आश्चर्य हो रहा है और सारी चीज़ें बनी हुई हैं यहाँ पर, रास्ता ही बना हुआ है, लेकिन यहाँ पर विजिटर्स नहीं आते हैं, शायद इसीलिए जो है यहाँ पर कोई दिखाई नहीं दे रहा है और मनमानी से यहाँ पर प्रशासन काम कर रहा है। तो इसीलिए सबसे पहली ज़रूरत तो इस बात की है कि जो स्तूप है वो बहुत महत्वपूर्ण है बौद्ध धर्म की दृष्टि से, बौद्ध धर्म के इतिहास की दृष्टि से। तो यह हमें निश्चित करना होगा कि हम लोग भारी तादाद में यहाँ पर इस स्तूप को विजिट करें और आप जब भी यहाँ पर मध्यप्रदेश के विदिशा में आएँ या सांची आएँ तो आप जानकारी लेकर ये जो सतधारा जगह है यहाँ पर ज़रूर आएँ और यहाँ पर आकर इस स्तूप को विजिट करने का प्रयास करें। और मैं प्रयास करूँगा, मैं चाहूँगा कि ये जो वीडियो है, ये जो वीडियो है ये प्रशासन के कानों में पहुँचे, उन्हें सुनाई दे कि हम क्या उनसे चाह रहे हैं। और यहाँ पर देखिए बाकायदा एक लोकार्पण हुआ है, सतधारा इको जंगल कैंप प्राचीन तपोभूमि। मुख्य अतिथि इसमें रहे हैं डॉक्टर कुंवर विजय शाह, माननीय मंत्री वन मध्यप्रदेश शासन के कर कमलों के द्वारा इसे संपन्न कराया गया था 2020 में। 2020 यानी कि अभी दो साल पहले ही ये बनाया है यहाँ पर। तो साथियों, ये जो व्यवस्था है यहाँ पर सरकार के द्वारा ये सब चीज़ें बनाई हैं, रास्ता बनाया है, यहाँ पे गेट बनाया हुआ है, सब कुछ यहाँ बनाया हुआ है, लेकिन विजिटर्स के ना होने की वजह से या बहुत कम विजिटर्स होने की वजह से इसमें आज हमें इतनी निराशा का सामना करना पड़ रहा है कि हम अंदर जाकर उस स्तूप के दर्शन नहीं कर पा रहे हैं। स्तूप के दर्शन करने का हमारा मतलब कोई अंधश्रद्धा या अंधविश्वास नहीं था, लेकिन हम जानना चाहते थे कि वो जो हमारा इतिहास है गौरवशाली, उसमें क्या है और वो इतिहास क्या बयां कर रहा है, वहाँ पर क्या चीज़ है, किस तरह से बनाई हुई है, ये सारी चीज़ें हमारे जो कौतूहल का विषय थी और हम बहुत ज़्यादा इच्छुक थे कि इन बातों को जाना जाए और लोगों को बताया जाए। हम चाहते थे कि ये वीडियो जो हम आपको इस गेट तक बना रहे हैं, ये वीडियो हम स्तूप पे जाकर वहाँ जाकर आपको दिखाते भी, बनाते भी, लेकिन ये हमारे लिए बहुत ही बड़ी दुख की बात है कि हम वहाँ स्तूप तक नहीं जा पा रहे हैं।
तो साथियों, बस मैं यही कहूँगा कि आप लोग भारी मात्रा में यहाँ पर आएँ और आप जो लोग विदिशा आते हैं या सांची आते हैं घूमने के लिए, बौद्ध स्थल का दर्शन करने के लिए, तो आप लोग यहाँ ज़रूर आएँ। जब यहाँ पर आप आएंगे, आवाजाही होगी, तो यहाँ पर एक मानवीय वातावरण तैयार होगा और मानवीय वातावरण जब तैयार होगा तो यहाँ पर जो जंगली जानवर हैं या पशु हैं वो भी हमसे थोड़ा सा दूर रहेंगे इस चीज़ों से, और एक सामान्य जो जगह है ये बन पाएगी, सामान्य आवाजाही की जगह बन पाएगी और भ्रमण स्थल के तौर पर ये जो है स्थापित होने का काम होगा। यहाँ पर आप देखिए कि कहीं पर भी अगर हिंदुओं का एक मंदिर स्थापित कर दिया जाए तो वहाँ पर रोज़ लाखों की संख्या में लोग जो है ट्रैवल करने आते हैं, उसको देखने आते हैं, तो वहाँ पर सारी व्यवस्थाएं उत्पन्न आती है, चाहे कितना ही बीहड़ जंगल क्यों ना हो। तो इसी तरह से साथियों, ये जो जो <coughs> अवहेलना यहाँ पर हो रही है, उपेक्षा हो रही है इस स्थल की, तो उसका कारण सिर्फ एक ही है, वो है बौद्ध अनुयायियों का यहाँ तक ना पहुँच पाना। इस वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि यहाँ पर जो है बौद्ध अनुयायी भारी मात्रा में यहाँ पर आ सके, आएँ और आने के बाद जो है इस स्तूप का दर्शन करने का प्रयास करें। ऊपर जाकर जो है बिल्कुल ये जो पहाड़ है इसके ऊपर है, और हम जानते हैं कि जो बौद्ध भिक्षु हुआ करते थे वो पहाड़ों पर जाकर बिल्कुल शांत माहौल में, एकांत में अपनी विपश्यना करते थे और <coughs> विपश्यना के माध्यम से अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाने का काम करते थे, लोगों को अपने धर्म के बारे में जानकारी देने का प्रयास करते थे। तो साथियों, हमें इस बात को इस बात को निश्चित करना है कि हम लोग ये जो स्तूप है इसका संरक्षण तभी संभव है जब हम भारी मात्रा में, अधिक से अधिक मात्रा में यहाँ पर इसके दर्शन करने के लिए आएँ। और अगर हम लोग यहाँ पर दर्शन करने के लिए नहीं आते हैं तो जो मैं संरक्षण की बात कर रहा हूँ वह तो समाप्ति हो जाएगी, बल्कि धीरे धीरे जो है ये स्तूप, ये धरोहर जो बौद्ध धर्म की बड़ी गौरवशाली ऐतिहासिक विरासत है, ये धीरे धीरे नष्ट हो जाएगी। इसको नष्ट होने से कोई बचा नहीं पाएगा। अनेक जाति संसारं संधा विसंग अनिविसंग गह कारकं गवे संतो दुखा जाति पुनः पुनः गह कारक दिठोसी पुनः गेहं न कहासी सब्बा ते फासुका भग्गा गह कूटं विसंखितं विसंखारगतं चित्तं तड़हानं खय मज्जगा। अर्थात पुनः पुनः इस संसार में जन्म लेकर अनेकों जन्म तक मैं इस संसार में भागता रहा, दौड़ता रहा और उस दुख को झेलने के लिए मजबूर हुआ, लेकिन हे गृह कारक, मैंने अब तुम्हें देख लिया है, अब तुम अपना घर नहीं बना सकोगे, क्योंकि मैंने उस तड़हा का, तृष्णा का अंत कर दिया है और निब्बान की प्राप्ति कर ली है। ये जो शब्द हैं ये भगवान बुद्ध के मुख से तब निकले जब उन्होंने बोधि को प्राप्त किया और बोधि प्राप्त करने के बाद जब वे सिद्धार्थ से बुद्ध बन गए थे। जी हाँ साथियों, आज जिस जंगल में हम लोग आए हैं, इस ऐसे ही बिल्कुल शांत और एकांतमय जंगल के भीतर तथागत बुद्ध ने वह तपस्या की थी, विपश्यना की थी और उसके बाद उनके मुख से ये अनमोल वचन निकले थे। साथियों, इन वचनों के निकलने का जो मुख्य साधन बना वो ऐसा ही जंगल बना, और अगर ऐसे जंगल ना होते और ऐसे जंगलों में जो कि चरणों से पवित्र हुए, वहाँ पर सम्राट अशोक ने उनको चिन्हित करके उनको ढूंढ ढूंढ के वहाँ पर ऐसे भव्य स्तूप बनाने का कार्य किया ताकि लोग उनको जो है देखकर ये जान पाएँ कि यहाँ पर तथागत बुद्ध के चरण पड़े हैं या किसी बौद्ध भिक्षु के जिसने कि निर्वाण को प्राप्त किया उसके चरण यहाँ पर पड़े थे। तो साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है और इसका हमें विशेष ख्याल रखना चाहिए और अगर ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी हम मध्यप्रदेश आते हैं, मध्यप्रदेश में विदिशा या सांची आते हैं तो इस स्थान पर ज़रूर आएँ। इसके अलावा एक स्थान और है सुनौरी करके जो है, वहाँ पर भी आपको हम विजिट कराएंगे और वहाँ के बारे में बताएंगे कि वहाँ की हालात क्या हैं। तब तक के लिए जय भीम, नमो।